दोस्तों, बिहार एसएससी सचिवालय सहायक फॉर्म फिलअप करते समय अगर आप किसी भी प्रकार का मिस्टेक किए हैं तो फॉर्म में सुधार कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर सुधार करने का लिंक आ गया है, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया देख लीजिए कैसे क्या सुधार करना है और फोटो में कैसे सुधार होगा इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे और फॉर्म में आप क्या सुधार कर सकते हैं क्या नहीं, पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और यहाँ पर देखिएगा तो आज के डेट में यहाँ पर लिंक दिया गया है और एक नोटिस भी नया दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर लेटेस्ट नोटिस में देख लीजिए क्या कुछ दिया हुआ है। इसके बाद आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया बताने वाले हैं, स्पीड पोस्ट कैसे क्या करना है और डॉक्यूमेंट कैसे क्या अपलोड होगा इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। यहाँ पर देखिएगा तो इस लेटेस्ट नोटिस में विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन में सुधार करने से संबंधित 19 जुलाई 2022 को ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस दिया गया था और इस नोटिस के बारे में आप लोगों को डिटेल्स में बताए भी थे। फिर से अभी आप लोगों को पूरी प्रक्रिया बताएंगे जिससे आपको सुधार से रिलेटेड कोई भी डाउट ना रहे। और यहाँ पर है त्रुटि परिमार्जन के लिए विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र वांछित कागजातों के साथ पीडीएफ फॉर्मेट में ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको अपलोड करना है। और अपलोड के साथ ही दोस्तों आपको सभी डॉक्यूमेंट को स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना भी है। कैसे क्या भेजना है इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। और जब आप डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिएगा तो एक ओटीपी प्राप्त होगा, ओटीपी भी आपको देना पड़ेगा। यहाँ पर है ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने से पूर्व अभ्यर्थियों के रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। यहाँ पर ईमेल का ऑप्शन दिया गया तो ये जो कि अच्छा है। मोबाइल नंबर का रहता था तो बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ये समस्या होती थी कि नंबर पर रिचार्ज नहीं रहने के कारण ओटीपी नहीं प्राप्त होता था। तो इस बार यहाँ पर ईमेल का ऑप्शन दिया गया है तो जो कि बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि आवश्यक सूचना 19 जुलाई को जो ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया था उसको देखिए। और यहाँ पर दिया गया है कि लॉगिन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड चाहिए, तो जिस रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड से आप फॉर्म भरे थे उसी से सेम से लॉगिन करना है। और अगर आपको ढूंढना है तो ईमेल पर जाकर के चेक कर लीजिए, पंजीकृत मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पर भी जब आप फॉर्म भरे थे उस समय दिया गया था। अब चलिए यहाँ पर करेक्शन की पूरी प्रक्रिया देख लीजिए। यहाँ पर इस नोटिस के माध्यम से ये बताया गया है कि अभी जब आप यहाँ पर पीडीएफ को अपलोड कीजिएगा, इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओटीपी भी प्राप्त होगा। बिना ओटीपी का यहाँ पर फॉर्म जो है सबमिट नहीं हो पाएगा। और दूसरा चीज़ यहाँ पर यह है कि अब स्टेप बाय स्टेप प्रक्रिया क्या है इसका सुधार का और फोटो के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं। तो इससे पहले दोस्तों 19 जुलाई को जो नोटिस जारी किया गया था उस नोटिस के माध्यम से ये था कि फॉर्म भरते समय आपसे अगर किसी भी प्रकार का मिस्टेक हो गया है तो आप सुधार कर सकते हैं।
अब सुधार कैसे होगा, तो सबसे पहला चरण ये है कि आपके पास एप्लीकेशन का प्रिंट होना चाहिए। एप्लीकेशन यानी आज से एक डेढ़ महीने पहले जो आप फॉर्म भरे थे, ओरिजिनल फॉर्म वाला रिसीविंग होना चाहिए। फॉर्म का प्रिंट आउट अगर आप नहीं निकाले हैं, मोबाइल में अगर पीडीएफ फॉर्मेट में है तो इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए और दो प्रति निकाल के रख लीजिए। एक प्रति अगर भविष्य में कभी भी ज़रूरत पड़े उसके लिए और एक प्रति अभी चाहिए। और फॉर्म निकालने के बाद आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है, टेंथ हो गया, फिर ट्वेल्थ ग्रेजुएट से रिलेटेड जो भी आप डिटेल्स दिए हैं, या फिर कास्ट सर्टिफिकेट, आवासीय प्रमाण पत्र से रिलेटेड जो भी आप डिटेल्स दिए हैं उससे मैच कर लीजिए, एक बार डॉक्यूमेंट से मिला लीजिए। और अगर कुछ भी मिस्टेक है तो उसको क्या करना है, आपको रेड पेन से अंडरलाइन करना है। इसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन के जिस कॉलम में त्रुटि या गलती है उसको लाल इंक से घेर देंगे। तो सबसे पहला चरण ये है कि आपके पास आवेदन का प्रिंट आउट होना चाहिए, प्रिंट आउट निकाल लीजिए। और उसमें अगर मान लीजिए फादर्स नेम में मिस्टेक है तो जहाँ भी फादर्स नेम दिया हो उसको इस तरह से घेर दीजिए, लाल रेड पेन से इस तरह से घेर दीजिए। अब अगर मान लीजिए दो या तीन या पाँच कितना भी अगर मिस्टेक है सभी में आप सुधार कर सकते हैं। तो मैक्सिमम यहाँ पर एक से दो मिस्टेक हुआ होगा, बहुत ज़्यादा तो मिस्टेक नहीं हुआ होगा, तो उसको आप घेर दिए। अब घेरने के बाद अगला चरण है कि बिहार एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पर इस तरह का फॉर्म दिया हुआ है। ये 19 जुलाई के डेट में ही है, कहाँ पर है तो यहाँ पर आप यहाँ से देख लीजिए, 19 जुलाई के डेट में आप आइएगा तो यहाँ पर है click here to download form यहाँ पर है। इस फॉर्म को आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए। इस फॉर्म को प्रिंट आउट निकालिएगा तो यहाँ पर बेसिक डिटेल्स पहले से फिलअप है। यहाँ पर अपना नाम देना है, पिता का नाम देना है, पंजीकरण रजिस्ट्रेशन संख्या, पता अपना दीजिएगा। अब यहाँ पर अगर फादर्स नेम में मिस्टेक है तो यहाँ पर क्या लिखना है, फादर्स नेम लिखना है। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी, वैसे बेस्ट रहेगा इंग्लिश में लिखिएगा क्योंकि यहाँ पर स्पेलिंग जो भी आप लिखिएगा इंग्लिश में लिखिएगा। तो फादर्स नेम इसमें आप लिख दिए कॉलम में। और ऑनलाइन आवेदन में त्रुटि, तो ऑनलाइन आवेदन में फादर्स का स्पेलिंग क्या है जो भी है यहाँ पर हूबहू फिलअप कर दीजिए। अब आप सुधार में क्या चाहते हैं, आपके डॉक्यूमेंट में टेंथ में क्या दिया हुआ है उस अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको फादर्स नेम लिख देना है। अब अगर और कुछ मिस्टेक है, जैसे डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक है तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिए दूसरे कॉलम में। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन में क्या डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है और रियल में क्या है, ओरिजिनल क्या है, यहाँ पर लिख दीजिए। अगर कास्ट मिसमैच है तो कैटेगरी यहाँ पर लिख दीजिए। इसके बाद कैटेगरी में यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन में क्या लिखा हुआ यहाँ पर जो भी है यहाँ पर लिख दीजिए। अब अगला चरण यहाँ पर है, यहाँ पर देखिएगा तो वांछित सुधार के लिए साक्ष्य के रूप में प्रमाण, तो प्रमाण भी आपको देखना देना पड़ेगा। और ऑनलाइन आवेदन की स्वअभिप्रमाणित छाया प्रति, ऑनलाइन आवेदन का जो आप प्रिंट आउट निकालिएगा, डेढ़ महीने पहले आप फॉर्म फिलअप किए तो उसमें सिग्नेचर का भी कॉलम है नीचे में आएगा, तो वहाँ पर सिग्नेचर जरूर कर दीजिएगा। विश्वास भाजन में आवेदक का यहाँ पर अपना नाम दे दीजिएगा, हस्ताक्षर यहाँ पर कीजिएगा, नाम हो गया, पंजीकरण संख्या, मोबाइल नंबर यहाँ पर दे दीजिएगा। अब ये आवेदन तैयार हो गया। अब अगला चरण है, शुरू से एक बार फिर से आप देख लीजिए।
सबसे पहला चरण बिहार एसएससी का जो ओरिजिनल फॉर्म है उसका आप प्रिंट आउट निकालिए, उसमें जो भी मिस्टेक है उसको लाल इंक से, रेड पेन से यहाँ पर अंडरलाइन इस तरह से घेर दीजिए। तीसरा चरण है जो बिहार एसएससी का फॉर्म का फॉर्मेट दिया गया सुधार वाला, उसमें आप फिलअप कीजिए। फिलअप करने के बाद चौथा चरण है आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। अगर नाम, father's name, date of birth में सुधार करना है तो उस कंडीशन में टेंथ का मार्कशीट या मूल प्रमाण पत्र दीजिए। जाति प्रमाण पत्र में सुधार कीजिएगा, कैटेगरी में सुधार कीजिएगा तो जाति प्रमाण पत्र दीजिए। एनसीएल नंबर में सुधार करना है तो एनसीएल से संबंधित डॉक्यूमेंट आपको फोटोकॉपी आपको निकाल लेना है प्रिंट आउट, और उसको भी स्वअभिप्रमाणित करना है, यानी जो भी टेंथ का अगर मार्कशीट दे रहे हैं फोटोकॉपी पर नीचे में सिग्नेचर कर दीजिए। अब इतना तैयार हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, सभी को पीडीएफ फॉर्मेट में सभी को पीडीएफ बना लीजिए आप मोबाइल से स्कैन करके फॉर्म का। इसके बाद यहाँ पर बिहार एसएससी का जो फॉर्मेट है उसका फॉर्म का जो आप यहाँ पर पीडीएफ बनाइएगा तो घेरा वाला जो रहेगा, लाल इंक से जो घेरा रहेगा उसका आपको बनाना है, जिससे स्पष्ट यहाँ पर जो स्कैन कीजिएगा तो स्पष्ट देखने से पता चल जाएगा कि यहाँ पर करेक्शन करना है। इसके बाद जो डॉक्यूमेंट आप दे रहे हैं सभी को यहाँ पर एक साथ पीडीएफ बनाना है, अलग-अलग पीडीएफ नहीं बनाना है। छः से सात पेज का यहाँ पर पीडीएफ बनेगा, दो पेज में आवेदन है, इसके बाद एक पेज में ये हो गया। और डॉक्यूमेंट अगर आप दो सुधार करना चाहते हैं दो डॉक्यूमेंट दीजिएगा तो जो भी छः से सात पेज का एक साथ पीडीएफ बन गया। इसके बाद आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर इस पीडीएफ को आपको अपलोड कर देना है। अब अपलोड कैसे होगा इसके बारे में यहाँ पर देख लीजिए। तो यहाँ पर 22 जुलाई के डेट में यहाँ पर लिंक है पीडीएफ का, इस लिंक को ओपन कीजिएगा तो एक नया वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ पर सबसे पहले नंबर में ही 22 जुलाई के डेट का यहाँ पर लिंक है, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो मांगा जाएगा लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो यहाँ पर दिया गया है लॉगिन का फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर, इस पर क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें अपना कैटेगरी दीजिएगा, email ID, mobile number, date of birth दीजिएगा, यहाँ से आ जाएगा। पासवर्ड भी इसी तरह से आप प्राप्त कर सकते हैं अगर नहीं पता हो तो। इसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर दीजिए, पासवर्ड दीजिए, लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आपका डिटेल्स दिखेगा, नाम दिखेगा, फादर्स नेम दिखेगा, डेट ऑफ बर्थ दिखेगा। इसके बाद यहाँ पर एक आएगा पीडीएफ अपलोड का ऑप्शन। पीडीएफ अपलोड में डेढ़ एमबी का ही पीडीएफ अपलोड होगा। अगर आप पीडीएफ बनाइएगा पाँच छः पेज का तो अगर दो एमबी या ढाई एमबी का बन जाता है तो उस कंडीशन में आप गूगल पर पीडीएफ रिड्यूस साइज सर्च कर लीजिएगा, बहुत सारा वेबसाइट आ जाएगा। वहाँ से आप पीडीएफ को अगर दो एमबी ढाई एमबी का है तो उसको डेढ़ एमबी तक कन्वर्ट कर लीजिएगा। वहाँ से इसके बाद पीडीएफ को अपलोड कर दीजिएगा। इसके बाद सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी आएगा, ओटीपी दीजिएगा। इसके बाद आप सबमिट कर दीजिएगा और आपका करेक्शन की प्रक्रिया यहाँ पर हो गया। अब यहीं पर कंप्लीट नहीं होता है। अब अगला चरण है जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है, पहला एप्लीकेशन का प्रिंट आउट, इसके बाद जो आप करेक्शन वाला फॉर्म भरे हैं ये हो गया। और डॉक्यूमेंट जो साक्ष्य के रूप में आप दे रहे हैं सभी को आपको स्पीड पोस्ट कर देना है। अब यहाँ पर ये भी डॉट है कि स्पीड पोस्ट का एड्रेस क्या रहेगा, तो ये यहाँ पर बिहार एसएससी का एड्रेस है, Bihar staff selection commission, PO veterinary college Patna, और पिन कोड ये दे दीजिएगा। इस एड्रेस पर आप भेज दीजिएगा, बिहार एसएससी का ऑफिस पहुँच जाएगा। और ये आपको भेजना है, इस डेट के बारे में भी है, तो 5 अगस्त तक का डेट दिया हुआ है, तो आपको तुरंत जल्द से जल्द यहाँ पर करेक्शन के लिए जो पीडीएफ है ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दीजिए और तुरंत आप स्पीड पोस्ट कर दीजिएगा। 3 से 4 दिन में स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुंच भी जाएगा और आपका जो भी फॉर्म में करेक्शन यहाँ पर करना है सुधार हो जाएगा। तो ये पूरी प्रक्रिया थी, पूरी प्रक्रिया के बारे में देख लिए। अब बात करते हैं कि फ़ोटो में कैसे सुधार होगा। तो दोस्तों बिहार एसएससी का ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग अभी आप फ़ोटो में सुधार की जो प्रक्रिया है इसके बारे में नहीं बताया गया है। यहाँ पर आपको ले चलते हैं जो मूल नोटिफिकेशन, इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो फोटो का जो था फॉर्मेट, यहाँ पर देखिएगा सातवें नंबर पॉइंट में, तो अभ्यर्थी आवेदन भरने के समय अपना साफ क्लियर और उच्च गुणवत्ता का फोटोग्राफ अपलोड करेंगे जिसमें पूरा चेहरा आंख खुली दिखना चाहिए। फोटोग्राफ की पृष्ठभूमि सफ़ेद होना चाहिए। अब फोटो में ज़्यादातर दिक्कत ये हुआ है कि बैकग्राउंड जो है यहाँ पर कलर यानी ब्लैक कलर का या फिर ब्लू कलर का अन्य कलर का यहाँ पर अपलोड कर दिए, लेकिन यहाँ पर नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो आपको अपलोड करना था ये बैकग्राउंड जो होना चाहिए था वाइट होना चाहिए। तो उस कंडीशन में आपका क्या आवेदन रिजेक्ट हो जाएगा? तो बिल्कुल भी दोस्तों आपका आवेदन रिजेक्ट नहीं होगा, इसको लेकर आप निश्चिंत रहिए। यहाँ पर अभी जो है प्रक्रिया जो है फॉर्म में अगर किसी भी प्रकार का मिस्टेक हुआ है तो मिस्टेक का सुधार करने का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन फोटो में सुधार करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। अब अगर बैकग्राउंड के कारण से या फिर अन्य कारणों से अगर आपका फ़ोटो रिजेक्ट होता है तो बिहार एसएससी की ओर से दोबारा फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने का मौका दिया जाएगा। आपका आवेदन रिजेक्ट बिल्कुल भी नहीं होगा, इसको लेकर आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। कभी भी बिहार एसएससी की ओर से इससे पहले भी बहुत सारी परीक्षाओं लिया गया है, तो कभी भी फ़ोटो के कारण से किसी भी अभ्यर्थी का आवेदन रिजेक्ट नहीं किया गया है। रिजेक्ट किया जाता है तो दोबारा फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाता है। अभी मेन रूप से ये है कि अगर आप आवेदन भरते समय नाम, father's name, date of birth, category में मिस्टेक किए हैं तो उसमें आप सुधार कर सकते हैं। इसके बाद फिर से यहाँ पर कुछ अभ्यर्थियों की ओर से गलत अगर फोटो अपलोड किया है तो दोबारा से एक बार फिर से लिस्ट आएगा और उस लिस्ट में आपका नाम रहेगा और दोबारा से आपको फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने का मौका दिया जाएगा। अभी आप फोटो सिग्नेचर में सुधार नहीं कर सकते, जब दोबारा मौका आएगा तो उस समय आप सुधार कर लीजिएगा। आपका आवेदन फोटो सिग्नेचर के कारण से बिल्कुल भी रिजेक्ट नहीं होगा, इसको लेकर आप निश्चिंत रहिए। अब आप लोगों का डॉट ये है कि कुछ डॉट के बारे में देख लीजिए। डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है तो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर लिंक है, रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड से लॉगिन कीजिए, पीडीएफ अपलोड करने का ऑप्शन है, वहाँ से पीडीएफ अपलोड कर दीजिए। इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट को बिहार एसएससी का ऑफिस भेज दीजिए। बिहार एसएससी का ऑफिस का एड्रेस ये रहा, Bihar staff selection commission, PO veterinary college Patna और पिन कोड ये है, दे दीजिएगा, इस पर पहुँच जाएगा।
इसके बाद और कुछ डाउट है कि जैसे आरओ के जगह पर सीओ फिलअप कर दिए हैं तो क्या यहाँ पर करेक्शन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आप पर मर्जी है, अगर आप करना चाहते तो कर सकते हैं। वैसे इस कारण से बहुत ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होगा। आरओ की जगह पर सीओ फिलअप हो गया तो इससे कुछ आपको दिक्कत नहीं होने वाला है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। इसके बाद है सिग्नेचर कैसे एडिट होगा, तो फोटो सिग्नेचर का भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। इसके बाद है स्पीड पोस्ट कैसे करना है, तो स्पीड पोस्ट आप लिफाफा पर जो भी डॉक्यूमेंट है सभी अंदर दे दीजिए और लिफाफा में आपको टू में बिहार एसएससी का ऑफिस का एड्रेस ये दे देना है और फ्रॉम में अपना एड्रेस दे दीजिएगा। दोनों एड्रेस लिखना पड़ता है। टू में यानी फ्रॉम में यानी कहाँ से भेज रहे हैं आप, आप अपना एड्रेस दीजिएगा। और ये है कि अगर हम अदर स्टेट में दूसरे राज्य में है तो क्या करेक्शन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। कहीं से भी आप स्पीड पोस्ट कीजिएगा बिहार एसएससी का ऑफिस पहुंच जाएगा। अगर आप दूसरे स्टेट में है तो एक सप्ताह पहले कर दीजिएगा, हो सकता है कि थोड़ा चार पाँच दिन का टाइम लगे। अगर आप बिहार में किसी दूसरे जिला से कीजिएगा तीन दिन में पटना पहुंच जाएगा आसानी से। अगर आप दूसरे राज्य में हैं तो समय से कर दीजिएगा स्पीड पोस्ट, कहीं भी है आप करेक्शन बिल्कुल कर सकते हैं। इसके बाद और क्वेश्चन था कि क्या एक से अधिक गलती में सुधार कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आप देखिएगा फॉर्म का जो कॉलम है यहाँ पर, तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ पर आप देखिएगा तो इस तरह से दिया गया है। आप देखिएगा छः से सात दिया हुआ है, तो मैक्सिमम यहाँ पर एक से दो मिस्टेक हुआ होगा, यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसके बाद था कि बिहार एसएससी का एड्रेस क्या है, तो इसके बारे में आप देख ही लिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग और वेटनरी कॉलेज पटना जो एड्रेस दिया हो उस पर आप भेज दीजिए, स्पीड पोस्ट कर दीजिए। इसके बाद था क्या कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर फॉर्म में किसी भी प्रकार का मिस्टेक है तो बिल्कुल आप सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पूरी प्रक्रिया देख लिए कैसे क्या आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और एप्लीकेशन का प्रिंट निकाल करके रेड कलर से घेर देना है। एडिट की सारी प्रक्रिया आप अच्छे तरीके से देख लिए। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।